Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से बिहार शिक्षक बहाली एवं माध्यमिक तथा उच्च माध्यमिक से संबंधित है। बहुत दिनों से एक प्रश्न चल रहा है, बार बार एक प्रश्न को आप पूछ रहे हैं कि सर सातवां चरण से संबंधित नोटिफिकेशन कब आएगा, सातवें चरण के बहाली से संबंधित नोटिफिकेशन कब आएगा, कब बहाली किया जाएगा सातवें चरण का। बिहार STET 2019 उत्तीर्ण अभ्यर्थी हैं हम, मेरा बहाली कब होगा, मुझसे संबंधित नोटिफिकेशन कब आएगा, ये बार बार पूछा जा रहा है। इसमें कुछ अभ्यर्थियों के भी जवाब है, गवर्नमेंट का भी जवाब है। गवर्नमेंट क्या कह रही है कि गवर्नमेंट ये कह रही है कि जब तक छठा चरण हम पूरा नहीं कर लेंगे तब तक सातवें चरण का नोटिफिकेशन नहीं आएगा। ये माना जा रहा था कि 12 दिसंबर तक माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का जो छठे चरण का चल रहा था आवेदन वगैरह सारा चीज लिया गया था, 12 दिसंबर या 15 दिसंबर तक ये कंप्लीट हो जाएगा। जनवरी फरवरी में हम ऑनलाइन आवेदन निकाल देंगे, यानी बिहार STET 2019 के अभ्यर्थी जो आवेदन कर सकते हैं वो ऑनलाइन निकाल देंगे, सेंट्रलाइज होगा, ये होगा, जितने नियोजन इकाई होंगे सबको बाहर कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, सारा चीज़ फलाना ढिकाना सारा चीज़ हो रहा था, यानी जनवरी फरवरी में ये चीज़। दूसरा कुछ अभ्यर्थी ये कह रहे हैं कि देखिए इससे संबंधित नोटिफिकेशन अभी नहीं आ सकता है जब तक जो भी केस किया गया है कोर्ट में, जो भी हाई कोर्ट में जो केस चल रहे हैं, जब तक उसका सुनवाई नहीं हो जाता है। सुनवाई ये माना जा रहा है कि नवंबर के लास्ट, लास्ट वीक में, यानी मंथ के लास्ट वीक में सुनवाई से संबंधित हो सकता है। ये पूरा फिक्स नहीं है लेकिन हो सकता है मेरिट नॉन मेरिट का जो मामला है उसका सुनवाई लास्ट वीक तक हो सकता है। उसके बाद ही इसके सर्टिफिकेट की चर्चा हो या इससे संबंधित नोटिफिकेशन की चर्चा हो वो होगा, उसके बाद ही ये बहाली प्रक्रिया वगैरह होगा। ये कुछ अभ्यर्थियों का कहना है। ये भी हो सकता है कि उसमें नहीं होगा, दिसंबर में हो। तो ये कहा जा रहा था कि अगर जल्दी सुनवाई नहीं होगा तो जनवरी फरवरी में नोटिफिकेशन आ जाएगा तो केस का कुछ चर्चा ही नहीं हो पाएगा, लेकिन उससे पहले सर्टिफिकेट मिल जाना चाहिए। कुछ अभ्यर्थियों का ये भी कहना है कि सर्टिफिकेट तो मेरे पास बहुत सारे हैं, ये सर्टिफिकेट लेके मैं क्या करूंगा। अरे ले लीजिएगा तो एक प्रूफ हो जाएगा, नहीं तो web copy is not valid लिखेगा। सर्टिफिकेट मत लीजिए, कुछ भी कॉपी डीजी को, डीजी लॉकर वगैरह में ले लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। लेकिन जब तक कुछ अभ्यर्थियों का कहना है जब तक इसका सुनवाई नहीं हो जाएगा। अब मेन मुद्दे पे आते हैं। अब ये अभ्यर्थी आपस में ये कर रहे हैं, मेरिट है नॉन मेरिट है, कोई सर्टिफिकेट नहीं लेना है, सर्टिफिकेट लेना है, ये सारे मुद्दे आपस में ये कर रहे हैं। और गवर्नमेंट कर रही है कि ठीक है, आप जो करना है, जो खिचड़ी पकाना है आपस में करते रहिए। मैं तो एक ही शब्द कहता हूं कि जब तक छठा चरण पूरा नहीं हो जाएगा तब तक सातवां चरण से संबंधित नोटिफिकेशन नहीं आएगा। और ये बढ़िया न्यूज भी है, बढ़िया न्यूज इसलिए क्योंकि एक चीज मैं कंप्लीट करूंगा तभी तो नया करूंगा, जाहिर सी बात है, यही है। अब देखिए उससे संबंधित न्यूज़ क्या आ गया। सभी सोच रहे थे कि 12 दिसंबर तक हो जाएगा ये सारे चीज़, लेकिन न्यूज़ देखिए उसके बाद हम फिर आगे अपडेट करेंगे। अब देखिए ये न्यूज़ जो है आया है राज्य निर्वाचन आयोग बिहार पटना से। इन्होंने हेडिंग लिखा है, छठे चरण के नियुक्ति हेतु निर्धारित समय तालिका के आलोक में गतिविधि जारी रखने पर अनुमति देने के संबंध में, अनुमति देने के संबंध में है। 5/10/2021 को ये लेटर लिखा गया था, पत्रांक संख्या 1602 था।
महाशय, उपरोक्त विषयक प्रासंगिक पत्र द्वारा जिला परिषद नियोजन समिति, जिला परिषद नियोजन समिति द्वारा माध्यमिक या उच्च माध्यमिक शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया को संपन्न किए जाने के प्रस्ताव के संबंध में कहना है कि जिला परिषद परामर्शी समिति के जिला परिषद के एक सदस्य होते हैं। आदर्श आचार संहिता मार्गदर्शिका के भाग तीन घ एक फिर एक में स्पष्ट अंकित है कि केंद्र या राज्य सरकार की कोई ऐसी योजना जिसके चयन या क्रियान्वयन में पंचायती राज संस्था के प्रतिनिधियों की प्रत्यक्ष या परोक्ष भूमिका है, उनके कार्यान्वयन पर रोक रहेगी। उनके कार्यान्वयन पे क्या रहेगी? रोक रहेगी। अतः उक्त आलोक में निर्देशानुसार माध्यमिक या उच्च माध्यमिक शिक्षक नियोजन प्रक्रिया को आदर्श आचार संहिता के प्रभावी रहने की स्थिति में विभाग के प्रस्ताव पर आयोग की असहमति संसूचित की जाती है। क्लियर हो गया? असहमति मिल गया। यानी जो आप सोच रहे थे ना कि ये जो बहाली प्रक्रिया छठे चरण का माध्यमिक और उच्च माध्यमिक से संबंधित ये कंप्लीट हो जाएगा, अब ये दिसंबर तक कंप्लीट नहीं होगा। कौन सा मंथ है बाबू अभी? अक्टूबर है। नवंबर और दिसंबर दो मंथ का काम, यानी आवेदन के बाद का सारा काम, मेरिट लिस्ट बनाना, उससे संबंधित सारा काम करना, यानी पूरे तीन मंथ का काम, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, तीन मंथ का काम आपका पेंडिंग हो गया। तीन मंथ का काम क्या हुआ आपका? पेंडिंग हो गया। ध्यान से सुनिएगा इस शब्द को, तीन मंथ का काम पेंडिंग हो गया, क्योंकि कौन सा मंथ चल रहा है बाबू? अक्टूबर। इसके बाद कौन सा आएगा? नवंबर। उसके बाद कौन सा आएगा? दिसंबर। कितने मंथ हुए? तीन मंथ हुए। ये पहले मैं चर्चा माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का कर लूँ, क्योंकि बिहार STET के जो अभ्यर्थी हैं ना, बहुत बेचैन है कि मेरा जल्दी हो जाए, जल्दी हो जाए। ठीक है, केस की सुनवाई आपको क्या कब लग रहा है? तो ये लग रहा है आपका कब तक? ये नवंबर तक। अब ये तीन मंथ ये कहाँ जाएँगे? जाहिर सी बात है दिसंबर के बाद जाएँगे। तो दिसंबर के बाद जोड़िए जनवरी, फरवरी, मार्च, जनवरी, फरवरी, मार्च। मान लीजिए कुछ दिन दिसंबर के लिए लेते हैं तो जनवरी और फरवरी हर हालत में बुक रहेंगे, हर हालत में क्या रहेंगे? बुक रहेंगे। और मार्च भी थोड़ा सा ले ही लीजिए, मतलब छोटा मत कीजिए, बड़ा ही रखिए। बड़ा रखिएगा अगर थोड़ा सोच जैसे बड़ा रखते हैं ना वैसे ही सोच बड़ा रखिए, यानी जनवरी, फरवरी और मार्च तक रखिए। मार्च तक इनका प्रक्रिया चलेगा। ध्यान से समझिएगा, ध्यान से इस चीजों को देखिएगा। मैं ऐसा निगेटिव गवर्नमेंट के बारे में नहीं कह रहा हूं, ये चीज समझने का कोशिश मैं कर रहा हूं ऑनलाइन तरीके से कि ये है क्या। आपको भी कुछ समझ में आया तो मुझे जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मैं गलत हूंगा तो फिर ये डिलीट फील्ड सब कर दूंगा मैं। साबित करने की कोशिश कीजिएगा इस पे, मतलब ये जरूर कहिएगा, क्योंकि मुझे इधर तीन मंथ देख रहा है, तो जाहिर सी बात है मैं आगे तीन मंथ ले जाऊंगा, बारह दिसंबर तक इलेक्शन है, बारह दिसंबर के बाद ही ना कुछ होगा, बारह दिसंबर के बाद ही ना कुछ होगा। अब इलेक्शन होगा, फिर उसका काउंटिंग होगा, हो सकता है थोड़ा गवर्नमेंट वगैरह जो भी है थोड़ा सा आराम करेंगे, उससे संबंधित नोटिफिकेशन निकालने में पाँच छः सात दिन लग जाएंगे। उसके बाद जाहिर सी बात है जनवरी स्टार्ट हो जाएगा, जनवरी फरवरी मार्च हो जाएगा।
अब मार्च से पहले आपको लगता है कि ये कंप्लीट हो जाएगा। चलिए मार्च में ये इन्होंने कंप्लीट किया, हो सकता है उसके लिए फिर से इंतजार करें मार्च, अप्रैल और मई, अप्रैल अप्रैल लेके चलिए, कुछ भी करेंगे तो अप्रैल तक पूरा बुकिंग रखिए। अप्रैल से पहले तक कोई भी नोटिफिकेशन आपका बिहार STET का मामला हो, बिहार या वन टू एट का मामला, कोई भी आपका सातवें चरण से संबंधित नोटिफिकेशन आउट नहीं होगा। ये मेरा मानना है। आपका क्या मानना है कमेंट सेक्शन में बताइए। क्यों? क्योंकि इसका वजह है, जब हमें लगा था कि ये दिसंबर तक कंप्लीट हो जाएगा और जनवरी फरवरी में, जनवरी और फरवरी दोनों इसलिए कर रहा हूं क्योंकि ऐसा बोला जाता था कि जनवरी या फरवरी में आ जाएगा, यानी दो मंथ के अंदर आ जाएगा। उसी तरीके से मैं बोल रहा हूं मार्च तक ये कंप्लीट करते अप्रैल या मई में, अप्रैल और मई, वैसे ही मैं बोल रहा हूं अप्रैल या मई में इससे संबंधित STET से संबंधित नोटिफिकेशन आउट हो जाएगा। आई बात समझ में? और ये असहमति मिल जाने के बाद इसका कोई तोड़ नहीं है, इसका कोई तोड़ नहीं है। अब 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 एक एक चीज याद रखिएगा कि अब आपको इंतजार ही करना होगा। अब यहाँ उपचुनाव वगैरह के बारे में कुछ मैं चर्चा नहीं करूंगा, फिलहाल मैं यहाँ बता दूं कि आपको कब तक अब इंतजार करना होगा। अब इंतजार करना होगा मई का, अप्रैल या मई का। अप्रैल और मई में बिहार STET 2019 के अभ्यर्थियों से संबंधित नोटिफिकेशन आ सकता है। अब आराम से जो भी केस किए हैं आप उसका सुनवाई करवाइए और आराम से आप भी सुनते रहिए कि हाँ मेरिट का ये हुआ, नॉन मेरिट का ये हुआ। मैं विपक्ष में नहीं हूँ। जैसे कुछ अभ्यर्थियों ने एक मॉर्निंग में मैंने निमाली से वीडियो डाला तो उन्होंने कहा था कि निमाली पे वीडियो बना दीजिए। अगर वीडियो आपको देखना है, समझना है तो उससे संबंधित ओल्ड वीडियोस पड़ा हुआ, निमाली का ही वीडियो है पूरा। जब नोटिफिकेशन आया आउट हुआ था उसी समय हमने बताया था कि ये नोटिफिकेशन जो है बहाली से संबंधित नहीं है। आप भले ही मुझे गलत साबित करें, भले ही कुछ कहें, लेकिन वहां पे कहीं भी बहाली का शब्द इस्तेमाल हुआ है हमें दिखाइए। हाँ, सर्टिफिकेट देने की बात कहा गया है, आप ध्यान से पढ़िएगा, कोई सर्टिफिकेट का मामला आएगा। हाँ, ये बात है कि उन्होंने जितना सीट था उससे संबंधित कह रखा है, लेकिन गवर्नमेंट ने उसको चेंज भी किया है, तो गवर्नमेंट से, गवर्नमेंट पे ही आपने केस वगैरह किया होगा, तो वो आपका मामला है कि नोटिफिकेशन से छोड़ के उन्होंने सबको क्यों वैलिड किया है, इसके लिए उन्होंने एनसीटीई का ये दिया है कि एनसीटीई के तहत हमने कर दिया क्योंकि उसे लाइफ टाइम कर दिया था, इसे भी सबको मिलेगा तो हम लाइफ टाइम कर रहे हैं। बिहार STET के जितने भी अभ्यर्थी हैं लाइफ टाइम कर रहे हैं। इसमें कुछ लोगों का कहना है कि ये तो वन टू एट का है, ये STET में क्यों लागू कर रहा है, कि ये, ये मामला है कोर्ट का। कोर्ट इससे आपके पक्ष भी, आपके पक्ष को भी सुनेगी और गवर्नमेंट के भी पक्ष को सुनेगी। इसमें हम ये नहीं कहेंगे कि मेरा पक्ष सुनिए ये है, ये आप कैसे पक्ष रखते हैं और गवर्नमेंट कैसे पक्ष रखती है, तो ये उस पर डिपेंड करता है। फिर कोर्ट का जो भी फैसला है उस सभी को मानना ही होगा, नहीं तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट कहेंगे कि वहाँ भी जो फैसला होगा उससे मानना ही होगा। तो ये सारी चीज़, ये प्रोसेस है, तो वो आपका पर्सनल है, तो वो सारी चीज़ होनी चाहिए। अब यहाँ पे मेन पॉइंट जो बहाली का है वो आप समझ गए होंगे कि सातवें चरण का कब होगा। अब यहाँ पे मामला हम करते हैं किसका, देखिए, मैं जो भी बोल रहा हूँ फ्रैंक बोल रहा हूँ, अब इसे आप भी कुछ कहना चाहें तो कमेंट सेक्शन में कहें, हम नेक्स्ट वीडियो में उसे लेके आएँगे, ठीक है। तो निमाली वाला मामला क्लियर हो गया, जिन्होंने कमेंट किया था, मैंने पढ़ा है, पर्सनल पढ़ा है, इसलिए मैं बता भी रहा हूँ। इसलिए आपके कुछ कमेंट्स ना मैं पर्सनल पढ़ता हूँ, बाकी सब तो उल्टा सीधा लिखिएगा तो कोई नहीं पढ़ता है। गवर्नमेंट के बारे में भी उल्टा सीधा बोलते हैं, मोदी जी के बारे में बोलते हैं, किसके बारे में, मतलब कोई भी इंसान है उसके बारे में उल्टा सीधा बोला ही जाता है। तो निगेटिव पॉजिटिव चलते रहता है कि इससे किसी को भी बुरा नहीं मानना चाहिए, सबको बोला जाता है, प्रधानमंत्री हो, चीफ मिनिस्टर हो, कहीं के भी चीफ मिनिस्टर हो, सभी जगह के निगेटिव पॉजिटिव होता है, पक्ष विपक्ष तो होते रहता है। अब हम बात करते हैं वन टू एट के बारे में। देखिए, वन टू एट के बारे में जो भी चीज़ें हैं वो चीज़ें करते रहिए, वो अच्छी चीज़ें हैं, पॉजिटिव है। लेकिन एक चीज़ क्लियर समझ लीजिए कि जाहिर सी बात है, जब यहाँ पे माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का ये प्रोसेस में था, चल रहा था, इसलिए यहाँ पे ये शब्द लिखा गया है। प्रोसेस में था, चल रहा था, इसलिए यहाँ पे ये शब्द का इस्तेमाल किया गया है। लेकिन वन टू एट का प्रोसेस में नहीं है। वन टू एट का क्या है, तो इसका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है और इसका तीसरा फेज जो है, जिसे तीसरा आप चरण कहते हैं, वो रन नहीं हो रहा है। वो क्या हो रहा है, रन नहीं हो रहा है। और ये मेरे ख्याल से रन होगा भी नहीं बारह दिसंबर तक, ये क्लियर समझ लीजिए। आज बारह दिसंबर तक कोई भी नोटिफिकेशन आउट नहीं हो, कोई भी सातवें, सॉरी सातवां मैं कह रहा हूं, कोई भी तीसरे फेज से संबंधित कोई भी नोटिफिकेशन आउट नहीं होने जा रहा। अब आपको इंतजार ही करना पड़ेगा, यानी 12 दिसंबर के बाद ही इससे संबंधित नोटिफिकेशन आ सकता है, या जो भी समय तालिका, काउंसलिंग का डेट वगैरह चाहते हैं, शेड्यूल, काउंसलिंग शेड्यूल का डेट वगैरह चाहते हैं, वो आ सकता है, उससे संबंधित नोटिफिकेशन आ सकता है। क्लियर हो गया। अब 12 दिसंबर के बाद आएगा, इसके बाद क्या होगा, 12 दिसंबर के बाद कोई डेट मिलेगा, डेट मिलेगा, 3-4 दिन का गैपिंग भी आपको चाहिए ताकि उसी समय जो भी अपडेट वगैरह कराना है करा लें। तो उस डेट को आपका काउंसलिंग होगा। एक लेके चलिए कि आपको दिसंबर या जनवरी तक ये काउंसलिंग करवा लेते हैं, किसका, तीसरे फेज का, तीसरे चक्र का, जिसे चरण कह रहे हैं, तीसरा चरण। तो ये जनवरी तक कंप्लीट हुआ। जनवरी के बाद ये क्या करेंगे, जनवरी के बाद आ, कुछ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेंगे ही। अब आप लोग यहाँ कहेंगे जल्दी से नियुक्ति पत्र दीजिए, वो सारी जो चीज़ है। एक चीज़ और क्लियर समझ लीजिए और अच्छे से समझ लीजिए, और ये सभी से मतलब मैंने भी पूछा है, बहुत सारी चीज़ें कहा गया, मैं भी चाहता हूँ कि आपको नियुक्ति पत्र मिल जाए, लेकिन क्लियर एक चीज़ समझ लीजिए कि जो नियुक्ति पत्र है ये कब तक मिलेगा, जब तक आपका जितना भी लोगों का है उन सारे लोगों का कंप्लीट नहीं हो जाए।
ये गवर्नमेंट का कहना है। क्यों गवर्नमेंट ऐसा कर रही है ये भी क्लियर कर सकते हैं आप, या मेरे मानने में क्यों ऐसा गवर्नमेंट कर रही है, इसलिए कर रही है क्योंकि जैसे ही आपका शिक्षकों का नियोजन प्रक्रिया स्टार्ट होगा, जैसे ही शिक्षक प्रक्रिया स्टार्ट होगा, मतलब जैसे ही आप क्लास में जाना स्टार्ट कर देंगे, पढ़ाना स्टार्ट कर देंगे, तो आपकी सैलरी चालू हो जाएगी, सैलरी चालू हो जाएगी। यानी वहां पे क्या होगा, आपका सैलरी बनना स्टार्ट होगा, सैलरी आपको मिलना स्टार्ट हो गया। अब यहाँ पे सैलरी मिल रहा है और जो कुछ बच गए उनका सैलरी नहीं मिल रहा है। तो गवर्नमेंट यहाँ पे दो सेगमेंट में नहीं करना चाहती है, यानी कुछ लोगों को इस मंथ से दे, कुछ लोगों को इस मंथ से दे, ये गवर्नमेंट नहीं चाहती। वो चाहती है कि सबका कर दें और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लें, उसके बाद ये चीज और नियुक्ति पत्र वगैरह बांट के आपको हम स्कूल में भेज दें, ये गवर्नमेंट चाहती है। तो ये कब तक कंप्लीट हो सकता है? तो जनवरी तक काउंसलिंग लेके चलिए, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मतलब एक मंथ में तो कहेगी, लेकिन दो या तीन मंथ में ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कुछ करा सकते हैं। और इतने दिन तक, मतलब जनवरी, फरवरी और मार्च, इतने दिन तक अगर आप चाहें तो ट्विटर अभियान, जो भी अभियान है, ये सारी चीज़ प्रोसेस करेंगे तो हो सकता है कि वो मान के कुछ डॉक्यूमेंट्स, टीईटी वगैरह डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन करा के आपको क्या कर सकती है कि स्कूल में भेज सकती है, यानी नियुक्ति पत्र दे सकती है। वहाँ पे फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट से एफिडेविट वगैरह बनाने की बात कहेंगे, वहाँ पे ये भी कहेंगे कि हमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मतलब कराने के बाद सैलरी दे, चाहे जो भी प्रोसेस है वो सारी चीज़ मान के आप उसमें घुस सकते हैं, यानी स्कूल में जा सकते हैं टीचर बन के पढ़ाने। तो ये पता चल गया कब तक हो सकता है कि जनवरी के बाद फरवरी, मार्च, फरवरी, मार्च और अप्रैल तक ये हो सकता है। यानी दोनों मामला लेके चला जाए तो अप्रैल तक अब आपका साथ ही में, दोनों साथ ही में चलेगा, कंप्लीट होता हुआ दिखेगा। तो जो अभी तक सोच रहे हैं कि इससे पहले शिक्षक बहाली प्रक्रिया हम करा लेंगे, यानी सातवें चरण का हो जाएगा, तो ये बिल्कुल मतलब निराधार है मेरे मानने में। आप क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में लिखिए, साथ में ये भी लिखिएगा कि हम इस तरीके से सोच रहे थे कि ये हो रहा है। कुछ लोगों का यहाँ पे और निगेटिव सेंस हो जाएगा, वो कहेंगे कि ये तेईस तक चलेगा, पच्चीस तक चलेगा, छब्बीस तक चलेगा। तो ये तो भाई आप देखते हुए आ रहे हैं पीछे में, हमने बहुत फास्ट बताया आपको कि अगर गवर्नमेंट चाहे तो ऐसे कर सकती है, लेकिन ये आप देखते आ रहे हैं दो हज़ार ये उन्नीस का मामला है, अभी तक चल रहा है, उन्नीस बीस इक्कीस हो गया, फिर बाईस में आप जा रहे हैं। तो इस पे मैं कुछ नहीं कहूंगा, मैं खुल के कुछ नहीं कहूंगा, मैं इस पे क्या कहूंगा, खुल के कुछ नहीं कहूंगा, ये आपका मानना है। आप लिख सकते हैं कमेंट सेक्शन में कि इस समय तक हो जाएगा, साथ में रीजन भी लिखेंगे तो मुझे भी पढ़ने में, आगे के वीडियो में पढ़ने में मजा आएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और सातवें चरण से संबंधित अपडेट आपको क्या चाहिए समझ गए कि कब तक होगा ये। अब आप हमसे पूछें मार्च अप्रैल में तो मुझे भी अच्छा लगेगा कि हाँ सातवें चरण का नोटिफिकेशन कब तक आ सकता है। फिलहाल आप इससे संबंधित जो आपका केस है उस पर ध्यान दे सकते हैं। फिलहाल इसके लिए जो भी करना चाहे ट्विटर की हमें डायरेक्ट बहाली कर दीजिए, सारी चीज़ प्रोसेस चला सकते हैं। लेकिन मुझे जो लगा वो मैंने आपको बता दिया। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक देखते रहें, बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।